नमस्कार दोस्तों, मैं अरुणाभा और Hills2Oceans के यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है आप सबका। आज मैं एक स्पेशल यूनिक वीडियो लेके आया हूं आप लोगों के लिए और आज का वीडियो है JDM reels के ऊपर। जी हाँ, JDM reels मतलब जापानीज डोमेस्टिक मॉडल्स। सारे जो बड़े ब्रांड्स हैं fishing टैकल के, सारे कंपनीज के JDM के मॉडल्स होते हैं। और JDM मॉडल का मतलब है जापान के जो एंगलर्स हैं, जो लोग सी बैस और खास करके शोर जिगिंग ज्यादा करते हैं, उनको लाइट वेट रील चाहिए होता है, स्ट्रॉन्ग रील चाहिए होता है। तो इसीलिए जो स्टॉक ग्लोबल मॉडल रहता है उसको चेंजेस करके कुछ उसमें अपग्रेड डाल के जापान में कंपनीज लॉन्च करते हैं, वो बाहर ज्यादा मिलता नहीं है। लेकिन आप सबके लिए स्पेशली okuma से कुछ reels ऑर्डर करके लेके आए हैं, वो है okuma के JDM मॉडल्स। आप लोगों के लिए ये वीडियो मैं दिखाऊंगा। और welcome to Okuma reel series 3। और आज का टॉपिक है दोस्तों JDM reels from Okuma। तो पहले जो सीरीज मैं आपको दिखाऊंगा जिसके बारे में बात करेंगे वो है CEYMAR सीरीज के जो भी reels हमने लॉन्च किया है आप लोगों ने देखा है, यूज कर रहे हैं और आप सब हैप्पी हैं, हमको मालूम है। मेरे हाथ में एक इधर रील है, वो है CEYMAR HD, राइट। आप सबने इसको देखा है, यूज भी किया है और काफी आपने पसंद भी किया है। लेकिन मेरे पास अगर आपको बताऊं ऐसा एक रील है CEYMAR सीरीज में जो कि JDM है, जापानीज डोमेस्टिक मॉडल। जी हाँ दोस्तों, आपको मैं इंट्रोड्यूस करना चाहूंगा okuma का CEYMAR CB मॉडल के साथ। यह है okuma CEYMAR CB, मेरे हाथ में राइट हैंड में है CEYMAR CB और लेफ्ट हैंड में है CEYMAR HD। आप देख सकते हैं दोनों में विजिबल चेंज क्या है। सीरीज सेम है CEYMAR, बट उसका विजिबल कॉस्मेटिक में चेंज हो गया पहला ही। ये ब्लैक रेड का है और ये सिल्वर एंड गोल्ड का है। दोनों में पावर हैंडल है लेकिन इसमें पावर नॉब नहीं है, ये मॉडल में पावर नॉब है। और ये नॉर्मल एल्यूमिनियम का हैंडल है, ये हैंडल है C40X long strength carbon fibre से बना हुआ। तीसरा दिखेंगे यहाँ पे जो ड्रैग सिस्टम है, यहाँ पे जो ड्रैग सिस्टम है वहां पे आप देखेंगे यहाँ पे ग्राफाइट का बना हुआ है, यहाँ पे C40X कार्बन का बना हुआ है। दोस्तों okuma CEYMAR HD में आपको बॉल बियरिंग्स मिलते हैं, वो परफॉर्मेंस बॉल बियरिंग है, लेकिन यहाँ पे मिलते हैं आपको high performance ball bearings, salt water grade ball bearings यहाँ पे आपको मिलता है। और इसके ड्रैग में हाइड्रो ब्लॉक टेक्नोलॉजी आता है, हाइड्रो ब्लॉक टेक्नोलॉजी आता है, कार्बोनाइट सिस्टम का ड्रैग है इसमें। दोस्तों आप स्क्रीन के सामने देख सकते हैं, ये है अपना 5000 साइज, ये है 4000 साइज, ये है 3000 और वो है 2000 साइज। पहले बताता हूं आपको 2000 साइज के बारे में। इसका जो ड्रैग है वो है 3 किलो का और 200 ग्राम उसका रील का वेट है और इसमें 6.0 टू 1 का आपको गियर रेशियो मिलता है और 7 प्लस वन बॉल बेयरिंग है। जो भी दोस्त हमारा लाइट टैकल खेलना पसंद करते हैं, जिनको कंसिस्टेंट फ्री फ्लो ड्रैग चाहिए आउटपुट, काफ़ी अच्छा रील है CEYMAR CB two thousand, जिसका प्राइस है सेवन सिक्स डबल जीरो, सात हज़ार छः सौ का रील है दोस्तों। काफ़ी effective light weight and strong reel है। हमारा 2000 साइज में ड्रैग था तीन किलो, 3000 साइज में ड्रैग अपग्रेड होके होता है आठ किलो और उसका जो वेट है वो है 242 ग्राम्स, 6.0 टू वन का gear ratio, seven plus one bearing, बाकी टेक्नोलॉजी सारा सेम है। और इसका प्राइस आएगा दोस्तों 8200, जी हाँ 8200 का इसका प्राइस है CEYMAR C B three thousand। उसके बाद हम देखेंगे CEYMAR C B four thousand के ऊपर जो स्पेक्स है वो क्या है। जैसे कि हम देख रहे हैं ड्रैग जो है वो आठ से अपग्रेड होकर दस किलो हो चुका है। इसमें हमको वेट मिलता है रील का वो है 284 ग्राम, दो सौ चौरासी ग्राम का रील का वेट है। 6.2 to one gear ratio, seven plus one ball bearing. तो 4000 साइज का जो CEYMAR CB है उसका प्राइस है 8800, जी हाँ 8800। और उसके बाद हम देखेंगे जो CEYMAR CB 5000 है, हमारा जो 5000 है CEYMAR CB उसका प्राइस है नाइन थाउजेंड रुपीज और इसका ड्रैग है ten kilo, same as four thousand। इसका वेट है टू एटी सेवन ग्राम्स और six point two two one gear ratio, seven plus one ball bearing, ये सारा features लोडेड है। और इसमें लाइन कैपेसिटी जो है वो काफ़ी बेहतर है, पॉइंट थ्री जीरो एम एम का लाइन टू फोर्टी मीटर्स बैठेगा, पॉइंट थ्री जीरो का टू फोर्टी मीटर्स इसका लाइन कैपेसिटी है। तो काफ़ी अच्छा लाइन कैपेसिटी मिल जाता है आपको फाइव थाउजेंड साइज में। तो ये हमारे फोर जो रील सीरीज में जो चार रील थे okuma CEYMAR CB के five thousand, four thousand, three thousand and two thousand। तो आपको कौन सा रील पसंद है नीचे कमेंट में बताइए और आप कौन सा रील को यूज करना चाहेंगे ये बताइए आप। और कोई भी क्वेश्चन रहेगा तो हम डेफिनेटली उसका आंसर देंगे। दोस्तों आज का दूसरा जेडीएम मॉडल, जी हाँ आज का दूसरा जेडीएम मॉडल है I T X C B. Of course C B means carbon. So मेरे हाथ में लेफ्ट हैंड में है नॉर्मल ITX और राइट हैंड में है ITXCB जो कि एक जेडीएम मॉडल है। तो दोनों साइज है 4000 के, आप देख सकते हैं विजिबल चेंज उसका कॉस्मेटिक का पहला चेंज है। और आपको मैं दिखाऊं इसका जो इफेक्टिव चेंज है कॉस्मेटिक छोड़ के। पहला आप गौर कीजिएगा इसका हैंडल पे, ये एल्यूमिनियम का हैंडल है, यहाँ पे सी फोर्टी एक्स कार्बन का दिया हुआ हैंडल है। दूसरा ये जो स्पूल है ITXCB का, जो नॉर्मल ITX है उसके हिसाब से 30% लाइटर है इसका स्पूल, लाइट वेटनेस को हाईलाइट किया गया है, तो इसमें 30% लाइटर दिया हुआ है इसका स्पूल। इसका जो मेन शाफ्ट है वो एल्यूमिनियम 7075 ग्रेड का एल्यूमिनियम से बना हुआ है मेन शाफ्ट, और की वॉशर्स हाइड्रोबर्ग टेक्नोलॉजी का साथ ड्रैग में इसमें ऐड किया हुआ है और ब्लैक एंड गोल्ड का फिनिश मिलेगा। इसमें ये जो लाइन रोलर है इसमें डीएलसी कोटिंग है, इसमें नॉर्मल लाइन रोलर है, आप दोनों का कलर देख सकते हैं, इसमें डीएलसी कोटिंग दिया हुआ है और काफी स्मूथ लाइन फ्लो रहता है। हमारे पास तीन इसका मॉडल है, ITXCB 2500, ITXCB 3000 और ITXCB 4000। तो चलिए हम ITXCB 2500 में क्या-क्या features है उसके बारे में बात करते हैं। स्पेसिफिकली इसमें आपको मिल जाता है 8 किलो का ड्रैग, 224 ग्राम रील का वेट रहेगा, इसका गियर रेशियो है six point zero is to one और seven plus one H P B ball bearings. इसमें लाइन कैपेसिटी दोस्तों मिलेगी पॉइंट टू जीरो एम का ढाई सौ मीटर, पॉइंट टू फाइव का वन सिक्सटी फाइव मीटर्स और पॉइंट थ्री एम एम का हंड्रेड एंड टेन मीटर्स। और ये सब फीचर लोडेड रील जो है, इस सारे features के साथ आपके पास ये रील आएगा 9800, 9800 सिर्फ दोस्तों 9800 में ये रील आप खरीद सकते हैं। नीचे दिए हुए लिंक में जाके आप क्लिक करेंगे तो ये रील का सारा features प्राइस के साथ शॉपिंग लिंक आपको मिल जाएगा। दोस्तों चलिए देखते हैं ITXCB 3000 का इंडिविजुअल स्पेक्स क्या है। इसमें ड्रैग इसमें भी 8 किलो का मिलता है आपको, रील का वेट है 224 ग्राम, डिफरेंस है नहीं ज़्यादा, सिर्फ स्पूल का थोड़ा सा डिफरेंस है इसमें। और six point zero is to one का इसका गियर रेशियो है, seven plus one ball bearing है। लाइन कैपेसिटी इंक्रीज होता है पॉइंट टू जीरो का, जैसे कि 2000 में था 250 मीटर, इसमें 310 मीटर, 60 मीटर लाइन ज़्यादा इसमें बैठेगा दोस्तों, 2-3 ग्राम का डिफरेंस है इसका वेट में। और इसमें जो प्राइस है 3000 C B I T X का वो है ten thousand rupees, ten thousand rupees जी हाँ, प्लस शिपिंग। आप नीचे दिए हुए लिंक पे जाके क्लिक करके आपका ये फेवरेट रील आप ले सकते हैं। जो भी लाइट वेट और बहुत एक स्ट्रॉन्ग रील ढूंढ रहे हैं लाइट गेम के लिए, इसको ट्राई कर सकते हैं। हमारा जो लास्ट ये सीरीज में रील है वो है I T X four thousand C B और इसका स्पेसिफिक features में हम देखेंगे 3000 साइज में आपको था 8 किलो और 4000 साइज में वो ड्रैग बढ़ के 8 से 10 किलो हो चुका है। और उसमें वेट है जो रील का 4000 का वो है 264 ग्राम्स, गियर रेशियो सेम है six point zero is to one seven plus one ball bearings.
इसका लाइन कैपेसिटी है दोस्तों 0.25 एम एम का 280 मीटर, 0.3 का 185 मीटर्स और 0.35 का 130 मीटर्स। और ये सारा कुछ फीचर लोडेड रील जो है आपका हो सकता है दस हज़ार दो सौ रुपये का ये रील है। तो आप जाके बिल्कुल देर मत करिए, ये एक लिमिटेड लिमिटेड स्टॉक वाला एक शिपमेंट है जो हमने okuma से मंगवाई है आप लोगों के लिए स्पेशली। और ये जापानीज डोमेस्टिक मॉडल्स है जो कि हालांकि नॉर्मली अवेलेबल होता नहीं है ऑल ओवर द वर्ल्ड, लेकिन एक स्पेशल शिपमेंट आया हुआ है और लिमिटेड reels हैं। तो जल्द से जल्द आप फ़ोन उठाइए या फिर लैपटॉप या कंप्यूटर में बैठे हो तो ये लिंक को क्लिक कीजिए और हमारा शॉपिंग लिंक में डायरेक्टली आप जा सकते हैं ये रील को खरीदने के लिए।
ये गया आज का हमारा jdm reels के ऊपर जो सीरीज था, okuma reel series 3, और जल्द से जल्द हम आपके लिए सीरीज 4 लेके आएंगे, उसमें ढेर सारे नए रील के बारे में हम बात करेंगे। और जैसे कि आपको मैं हर वीडियो में बोल रहा हूँ कि बारिश शुरू हो चुका है, fishing भी अच्छा हो रहा है, आप भी जाइए एंजॉय कीजिए, but take care of your safety first. और तब तक के लिए आप सब fishing करते रहिए, एंजॉय करते रहिए, tight lines, good night, take care.